हलो अब्रीवन आप देख रहे हैं चैनल अमीन वो दोस्तों जब से डेली उनिवर्सिटी ने S.O.L. regular और N.C. web के लिए जो promotion की guideline रिलीज करी हैं उसके बाद से आप लोगों के बहुत सारे क्वारीज हैं खासकर उन बच्चों की जिनका या तो कोई प्रिवेस एर में back paper है या फिर पूरा साल repeat कर रहे हैं तो ऐसे बच्चों को क्या होगा वो इस वीडियो में मैं discuss करूंगा तो वीडियो को बहुत जादा carefully आपको देखना है पहले उसी के बाद comment करिएगा ठीक है इसके अलावा दोस्तों तो एसोल के first year के semester mode के student हैं देखिए उनके लिए अभी assignment की कोई भी information website पर नहीं आई है तो किर्पिया करके अभी आप यह सवाल ना करें कि assignment कब मिलेगा कैसे मिलेगा कहा समिट करना है कैसा समिट करना है ठीक है जैसे एसाइनमेंट की कुछ भी update होगी तो हम proper वीडियो के थूँ आपको समझा देंगे तो याड थोड़ा सवाल कम कर लो first year वाले कि assignment कब मिलेगा और कैसे मिलेगा ठीक है अब मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ second year की देखिए दोस्तों करेंटली second year में बच्चे हैं देंगे assignment के basis पर 50% और first year की performance के basis पर 50% ठीक है अच्छा अब दूसरी केडिगरी यही है कि second year में जो बच्चे ऐसे हैं जिनका first year में कोई एक दो बेक पेपर भी है तो यार वो जो बेक पेपर आपका है वो अगले साल होगा third year में 2021 में होगा वो पेपर ठीक है second year में आपको अभी प्रमोट कर रहे हैं लेकिन जो बेक पेपर है वो आपका अगले साल होगा समझाई बाद अगले साल होगा आपका बेक पेपर ठीक है तो अब आप यह सवाल ना करने कि मैं second year में हूँ मेरी बेक आई हुई है first year में कुछ दो तिन सब्जेक्ट में तो मेरा क्या होगा आपका पेपर अगले साल होगा 2021 में बेक वाला और बागी जो second year के subject है उसको assignment के बिसिस पर और first year की performance के बिसिस पर प्रमोट करा जाएगा ठीक है अच्छा अब आगे बढ़ते हैं ऐसे बच्चे तो अभी फिलाल third year में है currently third year में है ऐसे बच्चों का क्या होगा ऐसे बच्चे open book exam देंगे third year का भी देंगे open book exam वो लोग और अगर third year के साथ second year या first year का कोई back paper है या फिर कोई improvement दे रखा है second year का तो वो भी इसी साल होगा open book exam के according confirm date sheet website पर आ गई है link भी मैं आपको video के description box में दे दूँगा ठीक है आगे बढ़ते हैं third year के ऐसे बच्चे जिसने third year complete कर लिया है तीन साल उसने complete कर लिया हैं लेकिन उसके बावजूद भी या तो उसके second year में कोई paper रह गया है first year में कोई paper रह गया है या even third year में भी कोई paper रह गया है suppose 2019 में उसने third year का exam दिये थे ठीक है एक्जाम देने के बाद भी 30 year का कोई पेपर उसका रह गया है या फिर second year का भी कोई रह गया है तो ऐसे बच्चों का भी open book एक्जाम होगा इसी साल एक जुलाई से टेशीट वेबसाइट पर अविलेबल है ठीक है ये बात खतम हो गई अब आती हमारी में चीज ऐसे बच्चे तो पुरा साल रिपीट कर रहे हैं उनका क्या होगा तो आर उनको open book एक्जाम देना है इस साल सपोस 2019 में आपने first year के एक्जाम दिये थे ठीक है 2019 में first year के आपने एक्जाम दिये लेकिन आप fail होगा है फिल होने के बात क्या हुआ कि 2020 में आपको first year के एक्जाम दुबारा देनी थे अब ये promotion की रूल आ गई लेकिन ये promotion का रूल आपके लिए नहीं है आपको first year चुकिए आप repeat कर रहे हो तो ये एक्जाम आपको देनी होंगे open book के according जो date sheet website पर available है इसके according ठीक है जी अच्छा इसलिए आपको पूरा साल रिपीट करना पड़ रहा है यानि कि 2019 में second year के आपने एक्जाम दिये लेकिन चुकि पूरा year आप repeat कर रहे हो तो 2020 में भी आप second year के एक्जाम देने वाले हो ठीक है तो आपको भी promote नहीं किया जाएगा आपके भी open book एक्जाम होंगे ठीक है अगर दोस्तों बात ही ही है कि जो back paper है ऐसा बच्चा तो पूरा साल रिपीट कर रहा है वो इस साल open book का एक्जाम देगा date sheet के according जो website पर available है और ऐसा बच्चा जो currently second year में है लेकिन first year का कोई back paper उसका है तो वो अला back paper नहीं होगा इस साल वो अगले साल होगा third year में लेकिन second year का जो जो second year में है वो second year के assignment और first year के performance के business पर उसको promote करा जाएगा ठीक है तो यही कुछ queries थी और इसके लाब मैं आपको यह भी बता दू कि 2019 में जिसने second year के exam miss कर दिये यह first year के exam miss कर दिये 2019 में 2020 में वो देने वाला था तो देने वाला था नहीं देखा ठीक है open book के according अब यह सब मैं आपको क्यों बता रहा हूं यह सब चीज़े मैं आपको ओपी शर्मा सर से contact कर रहा था मैंने उसके according बता रहा हूं ठीक है खुद मैंने जो है query करी थी as well के अंदर mail में आप दे सकतो जो आपर screenshot है उसके according में उतारो कुछ friends है कुछ मेरे दोस्त है और कुछ मेरे जो students है उन्होंने भी क्वारी करी थी खुद तो हुई मैं आपको उन तमाम sources के थूरू यह बात पहुचा रहा हूं ठीक है तो अब मुझे लगता है कोई doubt आपका नहीं होना चाहिए कि exam हमारे होंगे कैसे होंगे क्या होगा ठीक है open book exam के उपर जो भी guidelines है उसके उपर मैंने एक वीडियो बना रहे किये preparation किस तरी किसे करनी चाहिए उसके उपर मैंने वीडियो बना रहे किये इसके अलावा अगर आप पहली बार open book exam दोगे तो जो mock test होता चाहिए उनिवर्स्टी की तरफ से जली स्टार्ट करा जाएगा अब उस mock test के थुरू आप familiar हो सकते हो कि क्या-क्या procedure मुझे open book exam में फॉलो करना है question paper download करने से लिकर answer sheet को scan करनी तक क्या-का सारे steps मुझे follow करने है तो वो exam से एक अफ़ते पर मॉक test की शीरीज शुरू होगी website पर उससे आपको काफी help मिलीगी कि वहाँ पर जब आप मॉक test की series अवेल करोगे तो सारी जानकारी आपको से मिल जाएगी ठीक है तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो useful लगी हो तो उस वीडियो को शेयर करें का ज्याल से जाता कुछ और queries हो तो comment section में लिखकर पूछ सकते हैं thank you